वान ब्लस नौट सी इटू डिवाइस इस डिवाइस का आज मैं आप लोगों के साथ फुल केमरा कंपैरिजन करने वाला हूं दिखाने वालों कि इसके जो सौट्स हैं वो आपको कैसे परफॉर्म करते हैं और इसका जो आपको कैमरा सेंपल्स हैं यह मेरे पास आ चुके हैं और कैमरा सेंपल्स बहुत पहले ही आ जाते हैं वीडियो भी बहुत जादा पहले से रैडी हो जाती है बस वेट होता है वोन के लांच का तो आज आपको यह वीडियो में पूरी इंफॉर्मिसन देखो और बताने वालों कि इसका कैमरा कैसे परफॉर्म करता है तो अगर आ आप लोग यहां पर देख सकते हो जो डिटेलिंग है अच्छी है और यहां पर थोड़ी थोड़ी जगाओ पर ओवर सैचुरेट कर रखा है अगर यही फोटो किसी आईफोन से कैप्चर करी होती हमने तो जो ओवर सैचुरेशन की प्रॉब्लम है वो हमें नहीं देखने को सब्सक्राइब करें यहां पर आपका जो ओल ओवर नाइट मोड को यूज करके जो फोटो एव अच्छी केप्चर करी आप लोग नाइट में भी काफी ब्राइट फोटो को एप्चर कर सकते हो इसने ब्राइट फोटो क्या करने के वजह से जो ओल और की पिक्चर की कर पाया और सेचुरेशन को इसने इतना अच्छी से में नहीं कर तो इस सेंपल से तो मैं भी खुस नहीं हूँ आपका क्या कहना है आप लोग मुझे नीचे कमेंड करके बता सकते हो हम लो बढ़ते हैं हमारे सेंपल की तरफ तो यहां पर हमारा लो लाइट फोटोग्राफिक है वह यह है यह जो सेंपने यह इसकी क्वालटी देख सकते हूं कि क्वैल्टी में जादा कुछ डिप्रेंस नहीं नहीं है नाइट फोट ग्राएव देख सकते हो यहां पो 실सीरें इसको यहाँ हैं यह तो इस यह यह से यहां पर यह यहलो टीट पहन रखें तो वह इस यहलो से यहलो आप लोग कंपेर करो देखो किता अलगी एक दम मतलब हाइलाइट मार रहा है यह यहलो तो यह चीज भी देखने मिलती है और कलर्स को थोड़ी थोड़ी जगाओ पर अजीब अजीब निकालता है यह बाकि यह जो लाइट चल लिए इसकी लाइट को अगर थोड़ा से कंट्रोल कर रहा होता तो और ज्याद अच्छी फोटो आती है तो यह चीज आपकी प्रॉब्लम देखने हो मिलती है नहीं पर लोग बात करें डेलाइट फोटोग्राफी की तो डेलाइट में आपकी जो सेचु यह देखो यह प्रॉब्लम्स आपको देखने हो मिलने है इस डिवाइस के अंदर सेचुरेशन की तो सेचुरेशन अगर ठीक हो जाए तो यह दिवाइस की पर्फॉइंस बहुत जादा अच्छी है और उसके बाद अगर हम लोग याला सेंपल देखें तो आप यहां पर द लिए को स्बाइस के अंदर और पर यहां पर लिए और यहां पर दिए तो यहां के तो यहां पर तोड़े से प्रॉसक्तुरेशन परवल्लम्स सें और यहलं से पर पेंट का कलर देखो यहां देखो यह भी अलका फुल का ओवर से चुरेट है यहां पर जो कॉल्टी वह अच्छी देखने हो मिलती है और आपकी जो बाकी सब चीजे में वह भी अच्छी देखने हो मिलते तो HDR मोट को यूज करके आप लोग काफी जाधा अची फोटो कर यहां पर आप लोग क्वाल्टी देखो यह फोटो मुझको अभी तक की दी बेस्ट फोटो लगी इस डिवाइस की क्यूंकि यहां पर आपका हलकलका ब्लू टोन कर रहा है और यह जो ब्लू टोन है यह मुझको सैमसंग के डिवाइस में देखने हो मिलती थी बट यह चीज सैमसंग का HDR इन लोगों के इसमें क्या कर रहा है मुझको पता नहीं चला बट ऐसी चीज मैं सैमसंग के डिवाइस में देखने हो में देखता था तो यह चीज इसके अंदर भी है तो यह चीज अच्छी है अच्छी लगते मुझे देखो यहां पर यह जो फोटो है इसकी क फुली फुली यूस करा गया और बहुत ज़्याद अच्छी फोटो है यहां पर आप लोग क्वेल्टी देखो जो सन फ्लावर से उनकी क्वेल्टी देखो ओव यहां पर जो बादलों की क्वेल्टी है वो तो इसने नेक्स्ट लेवल कर दिया है तो यह चीज में देखकर अच्छी लगी हो यह फोटो बहुत अच्छी लगी मुझको और अगर हम लोग बात करें तो डेलाइट की विदाउट अच्छी लगी है और से प्रोपलम देखो फिर से यहां पर स्टार्ट हो गई डायनमिक रेंज भी अच्छी आ रही है से चुरेशन बहुत जादा इसूस इसके अंदर यह देखो सेच ओवर सेचुरेट करता है यह पता नहीं है मेरे सेंप मेरे कोई लग रहा है कि आपके कर दिया जान siitä वह दो अच्छी है बोसने पर यह लुट एक रहां इंडर आपकी रेंज देखा बीऑ है और यह अगेंड सबल्सक्राइक Circle propose यह इसके आप लोग देख सकते हो अभी इंडियान स्किन टोन के हिसाफ से मैंने अभी कोई भी इसकी फोटोग्राफ नहीं देख पाया हूं बट यह आपकी चाइनिस फोटो है तो यह पर आप लोग देख सकते हो जो आल ओवर क्वैल्टी वह अच्छी और यहां पर जो एज डिटेक् to end